Hello student, biology doses में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक क्लियर करेंगे, ex situ and in situ conservation. ये बहुत ही कंफ्यूजिंग टॉपिक टॉपिक है। मोस्टली आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एग्जाम्पल से पूछा जाता है, सेलेक्ट करना होता है कौन सा ex situ या फिर in situ conservation में शामिल नहीं है। ठीक है भैया, और आपका थियोरेटिकल एग्जाम में या फाइव मार्क्स में या फिर विद इन टू मार्क्स में पूछे जाएंगे आपके। आज के वीडियो से आप अपना ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेंगे और ट्रिक के साथ हम देखेंगे कि कौन से एग्जाम्पल ex situ में है, कौन से in situ में है। ठीक है भैया, तो देखिए पहले हम देखते हैं in situ conservation क्या है। In situ conservation का मतलब होता है इन साइट, इन का मतलब in situ मतलब साइट, मतलब जो जिसका नेचुरल हैबिटेट है, नेचुरल जिसका आवास है, उसी में किसी ऑर्गेनिज्म को कंजर्व करना, इसी का मतलब होता है in situ, मतलब उनके आवास में। In situ मतलब इन साइड होम, ठीक है, और ex situ मतलब ऑफ साइट, मतलब बाहर, एक्स मतलब बाहर। तो इनका जो होम है या घर है उसके बाहर किसी एनिमल का अगर कंजर्वेशन हो रहा है उसको ex situ बोलते हैं। तो in situ और ex situ में आपको अंतर पता चल गया है। ठीक है, in situ conservation में किसी ऑर्गेनिज्म का इन साइट हम करते हैं, इन साइट कंजर्वेशन मतलब उनका जो घर है, साइट है, हाउस है, उसी के अंदर उनका कंजर्वेशन करना है। लेकिन ex situ में ऑफ साइट बोलते हैं, इसको ऑफ साइट बोलते हैं। ठीक है, इसको ऑफ साइट कंजर्वेशन भी बोलते हैं। बाकायदा आप नोट्स बनाएंगे और हर जो बायोलॉजी डोजेज में आपका टॉपिक क्लियर करा रही, ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट, चाहे वो कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो चाहे आपका थियोरेटिकल एग्जाम हो। ठीक है भैया, तो थियरी देखिए आपको समझ में आ गया in situ का मतलब क्या है, ex situ का मतलब क्या है। In situ का मतलब इन साइट कंजर्वेशन, ex situ का मतलब ऑफ साइट कंजर्वेशन। ठीक है, तो थियरी देखिए, conservation and protection of biodiversity in its natural habitat. किसी ऑर्गेनिज्म का या फिर किसी बायोडाइवर्सिटी का नेचुरल हैबिटेट में कंजर्वेशन करना ही in situ है। और जो ex situ conservation है, इसमें conservation of selected rare plant animal outside their habitat. इसमें प्लांट का किसका कंजर्वेशन करेंगे, जो रेयर हैं ना, या फिर जो एक्सटिंक्ट होने वाले हैं उनका कंजर्वेशन करते हैं, लेकिन आउटसाइड द इनके हैबिटेट, हैबिटेट से आउटसाइड करते हैं। ठीक है, इससे क्या हेल्प होता है, help in recovering population, helping them to develop their distinctive feature. जिस पॉपुलेशन का हम लोग कंजर्वेशन कर रहे हैं वो अपने डिस्टिंक्ट फीचर को डेवलप करने में मदद करता है ये, ठीक है। और ये क्या करता है, recovering population in order to prevent their extinction, organism के एक्सटिंक्शन से ये बचाता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या है, national park, biosphere reserve, wild life sanctuary. अभी हम ट्रिक के माध्यम से समझेंगे, ठीक है। बॉटनिकल गार्डन इसका एग्जाम्पल है, जूलॉजिकल पार्क और सफारी इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। तो आइए हम ट्रिक के माध्यम से एग्जाम्पल को लर्न करते हैं। ओके, सॉरी, देखिए ये है आपका बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन। इसमें हमने आपको दिया है in situ conservation और ex situ conservation, ठीक है बच्चा। देखिए जो इन, in situ conservation है और ex situ conservation है, पहले हम आपको in situ conservation बता रहे हैं। In situ conservation में देखिए नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बायोस्फीयर रिजर्व है और सेक्रेड ग्रुप है, ठीक है। और जो ex situ conservation है उसमें देखेंगे आप जूलॉजिकल पार्क है, बॉटनिकल गार्डन है, जीन बैंक है, क्रायो प्रिजर्वेशन है, ठीक है। तो पहले ए, हाँ, हमने आपको बताया है कि कॉन्सेप्ट जहाँ पे कंफ्यूजन होता है वहाँ एक चीज़ को हमको याद है, अदर को छोड़ना है। तो in situ conservation में आपको ये ट्रिक याद करना है, ठीक है। सा नेशनल टीवी भाई, नेशनल टीवी है ना, नेशनल टीवी है, तो एक भाई दूसरे भाई से बोल रहा है सा नेशनल टीवी भाई, भाई नेशनल टीवी को देखो, ठीक है। तो सा से एस ए जो है आपका, उससे है आपका सेक्रेड ग्रुप, ठीक है। ये in situ conservation के बारे में आपको बता रहे हैं। और डब्ल्यू से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, या नेशनल से होगा नेशनल पार्क, टीवी से कुछ नहीं मतलब है हमारा, ट्रिक को बैठाने के लिए हमने रखा है। और भाई से बायोस्फीयर रिजर्व। तो ये चार आपको याद करने थे in situ conservation में। इसके बाद जो भी आएगा आपका ex situ conservation में होगा। तो ट्रिक आपको याद हो गई, सा नेशनल टीवी भाई, एस सा से है सेक्रेड ग्रुप, डब्ल्यू से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, एन से नेशनल पार्क और भाई से biosphere reserve. Thank you so much बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और हाँ, आप कमेंट जरूर करिए वीडियो आपको कैसा लगा, ठीक है।